नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे panasonic MirAIe एप्लीकेशन में signup किस तरह करते हैं और AC किस तरह ऐड करेंगे। तो इसके लिए हमें गूगल प्ले स्टोर पे panasonic MirAIe एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। आप जैसे ही इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको एक विंडो दिखाई देगी जहाँ पे लिखा होगा MirAIe कनेक्टेड लिविंग और इस पर ऑप्शन दिखेंगे आपको लॉगिन एंड signup. तो आपको करना है signup. Signup पे क्लिक करने के बाद आपको मोबाइल नंबर ऐड करना होगा आपका। आप जैसे ही मोबाइल नंबर ऐड करते हो, सो यहाँ पे हमने मोबाइल नंबर ऐड कर दिया है और इसे हम लोग जनरेट ओटीपी करेंगे। ओटीपी ऑटो रीड हो जाएगा और ऑटो रीड करने के बाद यह कंटिन्यू हो जाएगा। सो यहाँ पे ऑटो रीड हो चुका है। यहाँ पे आपको आपकी प्रोफाइल डिटेल डालनी है, यूज़र नेम डालना है आपको। आप जो मोबाइल नंबर रजिस्टर कर रहे हो वो आपने जो दुकान या शॉप पे जो भी आपने नंबर दिया होगा वही नंबर से आपको यूज़र नेम और आईडी पासवर्ड बनाना है और यहाँ पे आपको प्राइवेट पासवर्ड क्रिएट करना है। आप कोई भी पासवर्ड क्रिएट कर सकते हो, मिनिमम एट कैरेक्टर वाला, और signup पे क्लिक करना है। जैसे आप signup पे क्लिक करते हो आपके पास ऑप्शन आ जाएगा लॉगिन का। So it will take a few seconds. जैसे ही signup हो जाएगा आपको लॉगिन का ऑप्शन आएगा जहाँ पे आपको मोबाइल नंबर और जो पासवर्ड आपने क्रिएट कर रहा किया था वो एंटर करना है और वो एंटर करने के बाद आपको करना है लॉगिन। तो यहाँ पे हम लॉगिन कर चुके हैं। एप्लीकेशन को आपको थोड़ी बहुत ऑथेंटिकेशन देनी होगी। अब हम देखेंगे इसके अंदर हम डिवाइस किस तरह ऐड कर सकते हैं। तो आप देख पा रहे हो तो ऊपर हमें ऑप्शन दिख रहे हैं लिविंग के, प्रोफाइल के, जहाँ से आप लॉग आउट कर सकते हो और अलग-अलग डिवाइसेस ऐड कर सकते हो। Panasonic AC, Panasonic smart doorbell आ रहा, स्मार्ट डोरबेल, स्मार्ट फैंस। तो हमें यहाँ पे AC ऐड करना है, तो जिसके लिए हमें AC के ऊपर क्लिक करना होगा और ऐड डिवाइस का ऑप्शन। तो आपको इसके लिए वाईफाई, लोकेशन और इंटरनेट तीनों इनेबल करना है। आप जैसे कि ऊपर रूम का नाम देख रहे हो वो रूम का नाम चेंज कर सकते हो आप। यहाँ पे हम ऐड डिवाइस करेंगे। ऐड डिवाइस के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। मेक श्योर आपका AC वाईफाई से कनेक्टेड होना चाहिए। आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा panasonic AC का। हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे घर के सारे वाईफाई दिख जाएंगे, जहाँ पे आपको वाईफाई सेलेक्ट करना है और पासवर्ड एंटर करना है। फिर करना है आपको कनेक्ट। यहाँ पे आपको दिखेगा गो टू सेटिंग्स। यहाँ पे हमें हमारा AC सिलेक्ट करना है, राउटर सिलेक्ट नहीं करना है, हमारे AC का नाम आगा, आया होगा उसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ आप देख पाओगे तो यहाँ पे देख रहे हो तो ये कनेक्टेड हो चुका है और ये क्लाउड सर्वर से कनेक्ट की परमिशन ले रहा है। सो ये देख रहे हो हमारा AC जो है क्लाउड सर्वर से कनेक्टेड हो चुका है। नीचे लिखा आएगा आपको कनेक्टेड और device connect to home WiFi registration is process.
सो, इस तरह से हमारा क्लाउड सर्वर से AC कनेक्ट हो जाएगा। It will take a few seconds और आफ्टर that यहाँ पे आपको जाना है गो टू डैशबोर्ड। तो हमारा जो डिवाइस सेटअप है वो कंप्लीट हो चुका है और आप देख पा रहे हो तो हमारे यहाँ जो AC का ऑप्शन है वो आ चुका है। तो आप देख रहे हो तो यहाँ पे हमें रिमोट दिख रहा है जिसके ऊपर हमें क्लिक करना है, जहाँ से हम AC को ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो देख रहे हो हमने AC ऑन कर दिया है, जिससे हम टेम्परेचर अप डाउन कर सकते हैं AC का, साथ ही फ़ैन स्पीड चेंज कर सकते हैं। नीचे आपको दिया गया है डिस्प्ले, अगर AC का डिस्प्ले आपको ऑन रखना है रख सकते हो, फ़ैन स्पीड चेंज करना है कर सकते हो। इसी तरह से अगर आपको स्लीप प्रोफाइल ऐड करनी है तो आठ घंटे तक की स्लीप प्रोफाइल आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो एज़ पर your need. ये देख रहे हो यहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस दिए हुए। सो एक से लेके आठ घंटे तक यहाँ पे आप टेम्परेचर सेट कर सकते हो वेरिएबल टाइम के हिसाब से। सो गाइज़, जिस तरह आप देख रहे हो यहाँ पे हमने AC का टेम्परेचर चेंज किया है panasonic MirAIe app के थ्रू, इसी तरह हम लोग कर सकते हैं अमेज़ॉन Alexa के साथ, जिसके लिए आपको अमेज़ॉन Alexa एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है आपके फ़ोन के अंदर और आपको उसके ऊपर वॉइस कमांड देना है। सो वो किस तरह करते हैं हम देखेंगे। तो ये कुछ हमने टेम्परेचर अप डाउन के ऑप्शन देख लिए, यहाँ पे ऑन ऑफ कर दिया AC. अब हम इसे ऑन करेंगे अमेज़ॉन Alexa एप्लीकेशन के थ्रू। सो दोस्तों, हम डायरेक्टली अमेज़ॉन Alexa एप्लीकेशन पे जाते हैं। तो यहाँ हम आ चुके हैं अमेज़ॉन Alexa एप्लीकेशन के अंदर। यहाँ पे आपको जाना है, साइड में आपको मेनू का ऑप्शन दिखेगा जिसमें आपको सिलेक्ट करना है स्किल्स एंड गेम को। यहाँ आपको सर्च करना है panasonic MirAIe. तो आपको सर्च बटन दिया है जिसके ऊपर आप लिखोगे MirAIe, तो आपको panasonic MirAIe एप्लीकेशन जो है वो स्किल ओपन हो जाएगी। हम जैसे ही panasonic MirAIe एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, सेटिंग्स एंड डिसेबल स्किल्स। तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने इनेबल किया था, जिसे हम डिसेबल करेंगे क्योंकि आपको इनेबलिंग प्रोसेस दिखाने के लिए। तो यहाँ इनेबल टू यूज़ करेंगे हम, तो जैसे ही इनेबलिंग यूज़ करते हो तो एक एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा जहाँ आपको user ID and password enter करना है। अब हमने यहाँ पे user ID and password open enter कर दिया है। तो आपके सामने और एक पेज ओपन होगा जिसके ऊपर लिखा होगा Amazon Alexa Panasonic MirAIe has been successfully linked. तो अब हम यहाँ पे जाएंगे बैक साइड, ये देख रहे हो यहाँ पे, तो डिस्कवर डिवाइसेस, हम बैक जाएंगे और कमांड देंगे Alexa turn on the AC.
Alexa, turn on my AC.
सो, यह एप्लीकेशन आपके AC को टर्न ऑन कर देगी। इसी तरह कमांड देके आप टेम्परेचर अप डाउन कर सकते हो, फैन स्पीड चेंज कर सकते हो। सो गाइस, बहुत ही बहुत ही बहुत ही यूज़फुल एप्लीकेशन यहाँ पे आपको इंट्रोड्यूस की गई है Panasonic MirAIe। It's an future connected living application. So आप बहुत ही इजीली इसको यूज़ कर सकते हो। सो, अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है आप कमेंट्स में लिख सकते हो। Thanks for watching video. अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो शेयर करना ना भूलें। Thank you.